हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ transportation problems के बारे में, ठीक है ना। तो इस वीडियो में ओनली हम इस चीज़ का Basic concept बताएंगे कि ये transportation problems होती क्या है, ठीक है। जो हमने शॉर्ट से इसके पहले डाला था कि हमने इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पूरा विस्तार से बताएंगे क्या होता है ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो में चलते हैं, शुरुआत करते हैं। वीडियो में शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। डेफिनेशन देखते हैं। The transportation problem is a special type of LPP. LPP हमने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ाया था इसी operation research में। क्या होता है एलपीपी? लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम जिसको बोलते हैं, ठीक है ना। Where the objective is minimize and the cost of distributing a product from a number of the source to the number of destination. सबसे पहले बताते हैं, देखिए ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होता है, जो हम पहले बताते थे कि z बराबर जो दिया जाता था, जैसे two x one plus five x two plus three x three, ठीक है ना। ये होता था तुम्हारा ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता था ना। इसके होते थे कांस्टेंट, फिर कांस्टेंट होते थे, ठीक है ना। इसी तरीके से जो transportation प्रॉब्लम होती है, इसमें transportation प्रॉब्लम काय पे डिपेंड करती है? सोर्स, सोर्स और डिमांड। यानी जब किसी चीज की सोर्स और डिमांड होती है, यानी हम किसी भी, जैसे कंपनी है, ये कंपनी है अगर अपना प्रोडक्ट है, उसका कोई प्रोडक्ट है, अगर वो प्रोडक्ट को क्या कर रही है, सप्लाई कर रही है, तो उसकी कितनी डिमांड है मार्केट में, उसकी कितनी डिमांड है। अगर उसकी मार्केट में जितनी सप्लाई हो रही है उतनी मार्केट में डिमांड होती है, सप्लाई इक्वल टू डिमांड, तब ये क्या होती है, transportation प्रॉब्लम होती है, ठीक है ना। तो उसी चीज़ का देखेंगे कि देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट दिल्ली में हो रहा है, दूसरा चेन्नई में, तीसरा इंदौर, यहाँ पर कोलकाता, बेंगलोर और बिहार। यहाँ से सप्लाई हो रही है, यहाँ पर इसकी डिमांडिंग चल रही है, ठीक है ना। ये सोर्स हैं, ये डिमांड है, ये direct, direct plant and distributing, ठीक है ना। जैसे कि दिल्ली से सीधा अगर देखिए एक मिनट, जैसे first second third, first second third, ये क्या है तुम्हारा डिमांड, ई क्या है तुम्हारा सोर्स या सप्लाई, ठीक है ना। ई चेन्नई, कोई भी शहर, दिल्ली, इंदौर, ये कोलकाता, ये बिहार, ये पंजाब, कुछ भी लिख दो, ठीक है ना। यानी कोई भी कंपनी है अपना प्रोडक्ट का क्या कर रही, सप्लाई कर रही है जहाँ पर इसकी डिमांड है। तो जब एक प्रोडक्ट यहाँ पर तो जाएगा, देखो एक यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी होगा, सेम, ठीक है ना। क्या होगा, इसका भी होगा, इधर भी होगा और इधर भी जाएगा, ठीक है ना। सेम इसी एक साथ इधर भी इसकी जाएगी, इधर भी जाएगी, ऊपर भी जाएगी, ठीक है ना। तो इसी तरीके से इनकी क्या होती है डिमांडिंग। तो the find out the optimal solution so as can minimise transportation constant. जो Transportation प्रॉब्लम होती है इसको हम मिनिमाइज में लेते हैं, मैक्सिमाइज में नहीं लेते हैं, इसको हमेशा मिनिमाइज में लेके चलना पड़ता है। अब इसके रूल्स, मॉडल्स क्या होते हैं तो वो पढ़ते हैं। Assumptions in the transportation model, total quantity of item, जितनी आइटम की टोटल क्वांटिटी होती है, supply available at the different source is equal to the total requirement at the different destination. अभी हमने बताया है कि Transportation प्रॉब्लम में फर्स्ट मॉडल क्या है कि हमारा जो सप्लाई होगा वो डिमांड के बराबर होना चाहिए, ना तो इसकी कम होना चाहिए ना ज़्यादा, इसकी कैसे होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, तब हमारी क्या आता है, Transportation प्रॉब्लम होता है। सेकंड नंबर है item can be transported conveniently from all source of destination, ठीक है ना। क्या होना चाहिए, इसका ट्रांसफर होना, ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए सोर्स का डेस्टिनेशन में, ठीक है ना। यानी जितना हम क्या कर रहे हैं इसका सोर्स कर रहे हैं, सप्लाई कर रहे हैं, तो उतनी डिमांड भी होना चाहिए। अगर मार्केट में किसी चीज़ की सप्लाई करोगे, जैसे कोई प्रो, कोई भी कंपनी है, कंपनी अपना एक प्रोडक्ट बना रही है, ठीक है, अगर मार्केट में वो प्रोडक्ट क्या है, अगर वो तीस, तीस प्रोडक्ट की सप्लाई कर रही है और वो जाके अगर उसका दस ही ना बिके तो उसको बहुत लॉस होगा, ठीक है ना। तो अगर वो तीस बना रही है तो उसकी चालीस डिमांड तो होना चाहिए कम से कम, ठीक है ना। तब तो वो कंपनी आगे ग्रो करेगी, तब तो वो कंपनी आगे उस प्रोडक्ट को सप्लाई करेगी, ठीक है ना। जैसे ही तुम भी कोई काम करते हो, पेन है, अगर पेन पाँच रुपये दो रुपये का आ रहा है, ठीक है ना, अगर वो उसने सौ पेन बनाए और इसके सौ पेन रखने के बाद अगर तुम्हारे दो पेन ही ना बिके तो तुम आगे से अपनी दुकान में इस पेन को लाओगे नहीं लाओगे, क्योंकि इसकी डिमांड ही नहीं है। अगर यही पेन तुम पाँच पेन लाए और चार कर इसके दस कस्टमर आ गए तो तुम नेक्स्ट टाइम इसको और दुगने तिगने में लाओगे, यानी इसकी सप्लाई और अधिक होगी। तो यही चीज़ होती है, ठीक है ना। थर्ड नंबर है the limit transportation cost of The item from the source to destination is certainly and the presently known, यानी इसका जो सोर्स होगा उसके डिमांड के बराबर होगा, ठीक है ना। फोर्थ नंबर है the transportation cost of the given route is directly proportional to the number of the unit shipped to the route. क्या होता है कि जो इसका डायरेक्ट कंपनी के जैसे कोई है, अगर क्या है द transportation कॉस्ट, इसकी जो कॉस्ट होती है, कीमत होती है on given route of is directly proportional, समानुपाती होती है the number of unit shipped, कि कितना इसका शिप हो रहा है, कितना ये सामान पहुंच रहा है, ठीक है ना। द फाइव फिफ्थ नंबर है the objective is the minimise total transportation cost of the organise a whole and not medieval supplies and distribution centre. यानी हमने बताया कि जो ऑब्जेक्टिव है इसका ऑब्जेक्टिव कैसा होना चाहिए, मिनिमाइज होना चाहिए transportation problems में, ठीक है ना। अब इसके देखते हैं, अब इसके सॉल्यूशन <clears throat> देखिए, इसका सॉल्यूशन फिजिबल सॉल्यूशन कब प्राप्त होता है हमें। फिजिबल सॉल्यूशन, इसका जो एक्सिस्टेंस ऑफ फिजिबल सॉल्यूशन, इसका हमें फिजिबल सॉल्यूशन कब फाइंड होता है, जब इसकी जो टोटल डिमांड होती है उसके टोटल सप्लाई के बराबर होना चाहिए, तो हमारा क्या ऐसा होता है, सॉल्यूशन कैसा मिलता है, एक्सिस्टेंस ऑफ फिजिबल सॉल्यूशन, ठीक है ना। हमने पहले भी बता चुका है मॉडल में। अब टाइप ऑफ transportation problem, इनके प्रकार कितने होते हैं, ठीक है। इनके दो प्रकार होते हैं, बैलेंस्ड प्रॉब्लम और अनबैलेंस्ड प्रॉब्लम। देखिए टाइप, इसके टाइप होते हैं दो, बैलेंस्ड और दूसरा होता है अनबैलेंस्ड। बैलेंस्ड प्रॉब्लम क्या होता है, जब टोटल सप्लाई टोटल डिमांड के बराबर होती है तो कैसी होती है, बैलेंस्ड प्रॉब्लम। और टोटल सप्लाई टोटल डिमांड के जब बराबर नहीं होती है, टोटल सप्लाई जब टोटल डिमांड के बराबर नहीं होती है तो वो हमारी प्रॉब्लम क्या कहलाती है, अनबैलेंस्ड प्रॉब्लम। इनकी दो प्रकार वही चीज, टाइप ऑफ transportation problem, इनके टू टाइप वही होते हैं कि बैलेंस्ड प्रॉब्लम एक होती है डिमांड जब सप्लाई के बराबर होती है तो बैलेंस्ड प्रॉब्लम कहलाती है, और जब डिमांड और सप्लाई के बराबर नहीं होती है तो अनबैलेंस्ड प्रॉब्लम होती है। अब है फॉर्मुलेशन ऑफ transportation problems. अब इसका किस तरीके से हम फॉर्मुलेशन करते हैं, जैसे हमें सवाल में दिया जाएगा किस तरीके से, तो इसको बताते हैं। जैसे कि देखिए, एक एक चीज समझ में आना चाहिए। रो कॉलम होती हैं, जैसे वन टू थ्री फोर और वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। तो ये कहलाएंगे source, S one, S two, S three, S four. ये क्या कहलाएंगी हमारी डिमांड। तो जितनी हमारी सप्लाई होगी, सोर्स होगी, उतनी हमारी कैसी होनी चाहिए, डिमांड होना चाहिए। यानी फोर बाई फोर बन रही है मैट्रिक्स, इसको मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ध्यान हमने आपने पढ़ा होगा, तो इसको मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस जो हमारे डिब्बे रहते हैं इसको हम सेल्स बोलते हैं, और इस डिब्बे के अंदर जो इस तरीके से रहता है इसको हम अलॉटेड सेल बोलते हैं, ठीक है। फिर आती है मेथड कि इनको सॉल्व करने की कितनी विधियां होती हैं। नंबर एक होती है North West corner method, जो कि अभी हम पढ़ेंगे, सवाल को सॉल्यूशन करेंगे इसके आगे कि किस तरीके से करते हैं। Row minima method, column minima method, row यानी रो, ठीक है ना, रो जानते हो साइड वाली होती है, कॉलम क्या होता है सीधा, ठीक है ना। Row minima method, column, last cost method और वॉल्जिस अप्रोक्सीमेशन और पेनाल्टी मेथड, ये पांच मेथड होती हैं। अब क्या होता है, जब भी हम ऑप्टिमली टेस्ट निकालते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे, तो इसका हम किस तरीके से ऑप्टिमली सॉल्यूशन, तो इसके लिए हम मोदी मेथड का प्रयोग करेंगे, यानी मॉडिफाइड डिस्ट्रीब्यूशन और यूवी मेथड, और इसके बाद होती है स्टेपिंग स्टोन मेथड, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा है Transportation problems, जिसमें हमने बताया कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है Transportation problems, और इसके मॉडल्स, फिर इसकी टाइप्स, फिर इसका फॉर्मुलेशन, ऑप्टिमली सॉल्यूशन मेथड और ऑप्टिमली टेस्ट। तो ये हमारी थी डेफिनेशन और इंट्रोडक्शन की हम क्या है, हमारा Transportation problems है क्या चीज़। तो I hope कि आपको Transportation problems में थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में चलेंगे कि हम इनके सवालों को किस तरीके से सॉल्व करते हैं north, North West corner method, इनके आगे मेथड की सहायता से। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।